नमस्कार। Pakistan ने भारत के नए नागरिकता संशोधन कानून को भेदभावपूर्ण करार देते हुए दावा किया कि यह लोगों के बीच उनकी आस्था के आधार पर भेदभाव करता है। Pakistan ने भारत के नागरिकता संशोधन अधिनियम को विवादास्पद बताते हुए इसके कार्यान्वयन पर कड़ी आपत्ति जताई है। गुरुवार को अपनी साप्ताहिक प्रेस वार्ता में विदेश कार्यालय एफओ की प्रवक्ता Mumtaz Zahra Baloch ने भारतीय संसद के कानून को स्पष्ट रूप से भेदभावपूर्ण प्रकृति का बताया, क्योंकि वे लोगों के बीच उनकी आस्था के आधार पर भेदभाव करते हैं। बलूच ने कहा, हाँ, हमने भारतीय नागरिकता संशोधन अधिनियम 2019 के संबंध में आई अधिसूचना की खबर और मुसलमानों, अल्पसंख्यकों और आप्रवासियों के संबंध में आजकल भारत में हो रही भद्दी बहस पर रिपोर्ट देखी है। प्रवक्ता Mumtaz Zahra Baloch ने कहा कि दिसंबर 2019 में Pakistan की नेशनल असेंबली ने कानून की आलोचना करते हुए एक प्रस्ताव पारित किया, जहां उसने इसे समानता और गैर भेदभाव के अंतर्राष्ट्रीय मानदंडों और अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार कानून के खिलाफ बताया। उन्होंने कहा, ये नियम और कानून गलत धारणा पर आधारित हैं कि क्षेत्र के मुस्लिम देशों में अल्पसंख्यकों पर अत्याचार किया जा रहा है और भारत को अल्पसंख्यकों के लिए एक सुरक्षित आश्रय स्थल माना जा रहा है। Mumtaz Zahra Baloch ने बताया कि भाजपा सरकार के तहत Hindutva की बढ़ती लहर के कारण भारत में मुसलमानों और अन्य अल्पसंख्यकों का तेजी से राजनीतिक, आर्थिक और सामाजिक उत्पीड़न हुआ है। उन्होंने कहा कि भेदभावपूर्ण कदमों ने भारत को हिंदू राष्ट्र में बदलने के भयावह एजेंडे को और उजागर कर दिया है। उन्होंने भारतीय अधिकारियों को अल्पसंख्यकों की खास तौर पर निशानदेही करके बड़े ही व्यवस्थित तरीके से उन्हें हाशिए पर धकेलने से रोकने की सलाह दी। उन्होंने कहा कि कुछ ही दिन पहले संयुक्त राष्ट्र के विशेष दूतों के एक समूह ने भारत के राष्ट्रीय चुनावों से पहले मानवाधिकारों की रक्षा और अल्पसंख्यकों के खिलाफ हमलों के लिए सुधारात्मक कार्रवाई का आग्रह किया था। उन्होंने भारत से अपने अल्पसंख्यकों के, विशेषकर मुसलमानों की रक्षा के लिए कार्रवाई करने का आग्रह किया, जो उनके अनुसार बढ़ते Hindutva के कारण बहुत मुश्किल स्थिति में है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।